पिनुष्य हमेशा से ही अबुज पहलियोत था रहस्यों को जानने के लिए उच्छुक रहा है। किसी भी अधूरी कहानी या अधूरे निर्मान को देख, उच्छुकता कई बार आकर्शन में बदल जाती है। ऐसा ही एक रहस्य में और अधूत निर्मान है मद प्रदेश की राधानी भोपाल से 32 किलोमीटर दूर भोजेश्वर रायसिन जिला में या इस्थित है भोजेश्वर मंदिर की। यहां भोजपुर की पहारी पर एक अधूत और विशाल प्रंतु अधूरा सी मंदिर है या भोजपुर सी मंदिर या भोजेश्वर मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है। जानेंगे उसे पहले आप लोगों से अन्रोध है कि अगर आप महादेव के भक्त है तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखे। इस मंदिर की सबसे बड़ी विसेस्ता है कि यहाँ पे विशाल सिवलिंग है। अपने आप में अनूठे और विसाल आकार वाले इस्तिवलिंग के कारण भोजेश्वर मंदिर को उत्तर भारत का सोमनात्वी कहा जाता है। चिकने लाल बलुआ पासान के बने इस्तिवलिंग को एक ही पत्थर से बनाया गया है और यह विश्व का सबसे बड़ा प्राचीन सिवलिंग माना जाता है। इसके साथ ही गर्वग्री के विशाल सिर्ष अस्तम पर भगवानों के जोरों की मूर्तिया हैं। जैसे शिप पारवती की मूर्ति, ब्रह्मा शर्षती की मूर्ति, प्रभुशेराम और मातासीता की मूर्ति, भगवान विश्णु और लक्षमी जी की मूर्ति अस्थापित है। सामने की दिवार के अलावा बाकी सभी तीन दिवारों में कोई प्रतिमा अस्थापित नहीं है, मंदिर के बारी दिवार पर यक्छो की मूर्ती भी अस्थापित की गई है, इस मंदिर को देखते ही समझ आता है कि यह सिर्फ एक मंदिर ही नहीं अपने विशाल अकार के में सरवाधिक विशाल है इसके अंदर अस्थापे सिबलिंग को देख प्रवेश द्वार का यह आकार प्रसंगिक लगता है इस मंदिर की एक अन्य विश्रेष्टा इसके 40 फूट उचे उचाई वाले इसके चार अस्तंब है गर्वग्री की अधूरी बनी छत इनी चार अस् प्रथम गुंबदिये च्छत वाली मारत मानते है और यह एक ससक्त प्रमान है कि भारत में गुंबद निर्मान का प्रचलन इसलाम के आगमन के पहले भी था इस मंदिर का निर्मान भारत में इसलाम के आगमन के पहले हुआ था अता इस मंदिर के गर्वग्री के उपर बनी अधूरी गुंबदाकर्चत भारत में गुंबद या सिखर निर्मान के प्रचलन का प्रत्यक्ष प्रमान भी माना जा सकता है और इस जगह की एक अधूरी विसेस्ता यह भी है कि भोजेश्वर मंदिर के भूविन्यास अस्तम सीखर कलस एवब अन्यरे खांकन चटानों की सता पर आसू लेख की तरह उत्किर्न किये गए हैं उलेखनी है कि प्रमारवंस के प्रतापी राजा भोज ने इस विशाल मंदिर का निर्मान अपने विख्यात गरंथ समरागन सुत्रधार के अधार पर करवाया था समरागन सुत्रधार भारतिय वास्तु सास्त्रे से संबंदित गरंथ है इस गरंथ में 83 अध्याय है जिन में नगर योजना, भबन, सिल्प, मंदिर सिल्प, मुर्तिकला, मुद्राओं सहित, यंत्र और यंत्रों के बारे में 31 अध्याय में वर्णन किया गया है जिसका नाम यंत्र विधान रखा गया है जिसमें भारी वस्तुओं को उचाई पर पहुचाने के लिए आध्यूनिक हाइड्रोलिक सिद्धान का भी विस्तार से वर्णन किया गया है अधूरे मंदिर का अभूजा रहस्ते या अध्वुत मंदिर अपने आप में एक अभूजान सुलजा रहस्ते समेटे हुए है भुजश्वर मंदिर का निर्मान अधूरा है और ऐसा प्रतीत होता है कि निर्मान कारे एकदम से ही रोक दिया गया होगा इसका निर्मान अधूरा क्यूं रखा गया इस बात का इतिहास में कोई पुक्ता प्रमान तो नहीं है पर जन सुरूतियों के अगर माने तो इस मंदिर का निर्मान एक ही रात में होना था परन्तु छट का काम पूरा होने के पहले ही सुबा हो गई इसलिए निर्मान अधूर इसका कारण अभी तक अज्यात है किन्तु इतिहास वेताओं का अनुमान है कि ऐसा किसी प्राकिर्तिक आपदा संसादनों की आपूर्ती में कमी अथ्वा किसी युद्ध के आरंब हो जाने के कारण हुआ होगा। गनीतिये वस्तु दोस के कारण निर्मान काल में ही धा गई होगी और राजा भोज ने इस दोस के कारण इसे पूर्णा निर्मान ना कर मंदिर के निर्मान कार को रोक दिया होगा। दौापर युग में पांडवो द्वारा माता कुंती की पूजा के लिए इस शिवलिंग का निर्मान एक ही रात में किया गया था। जैसे ही सुबा हुई तो पांडव लुपत हो गया और मंदिर अधूरा रह गया। इसके साथ ही इस मंदिर के पास ही वेतवा नदी है। जहां पर कुंती द्वारा कर्ण को छोड़ने की जन कथाए भी प्रचलित है। अगर दूसरी माननेताओ को देखे तो इस मंदिर का निर्मान मद्य भारत के परमारवंसी राजा भोज देव द्वारा एक ग्यारवी सदी में करवाया गया था। राजा भोज देव एक अत्यांत प्रताप्य और विद्वान राजा थे। उन्हें कला, अस्थापत्य और विद्या के महान सनरक्षक भी माना जाता था। जिनोंने 11 से अधिक पुस्तके भी लिखी है ऐसा कहा जाता है। या मंदिर एतिहासी असमारकों के रूप में भारतिय पुरातात्विक सर्वेक्षन विभाग के सनरक्षन के अधिन है। आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही जानकारियों से जूरे राने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और अगर आपको वीडियों अच्छी लगे है तो जाज से जादा सेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखे हर हर महादेव धन्यवाद